हेलो गुड मॉर्निंग जोहार, मैं संजय और आप देख रहे हैं news jharkhand. समय हो चला है झारखंड की खबरों को जानने का, तो चलिए जानते हैं आज की झारखंड की 25 मुख्य बड़ी खबरों को।
जेएसएससी पेपर लीक मामले में विधानसभा का अफसर गिरफ्तार, ब्लैंक चेक के साथ कई एडमिट कार्ड बरामद। जेएसएससी पेपर लीक मामले में रांची पुलिस की एसआईटी ने बड़ी कामयाबी हासिल की है। इस मामले में एसआईटी ने झारखंड विधानसभा के एक अवर सचिव सहित तीन लोगों को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार आरोपियों के पास से कई कागजातों के साथ साथ ब्लैंक चेक भी बरामद किया गया है। झारखंड सामान्य स्नातक योग्यताधारी संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2023 जेएसएससी प्रश्न पत्र लीक मामले में रांची पुलिस ने बड़ी कामयाबी हासिल की है। इस मामले में झारखंड विधानसभा के अवर सचिव मोहम्मद समीम और उसके दो बेटों को गिरफ्तार किया है। इस मामले में रांची एसएसपी ने चार अलग अलग टीमें बनाई थी, जिसके बाद इस मामले में दो दर्जन से ज्यादा लोगों को हिरासत में लेकर पूछताछ की गई थी। इस दौरान मोहम्मद समीम के बारे में पुलिस को गुप्त सूचना मिली, जिसके बाद समीम के साथ साथ उसके दो बेटों को धर दबोचा गया। जेएसएससी पेपर लीक मामले की जांच कर रही एसआईटी को झारखंड विधानसभा के अवर सचिव मोहम्मद समीम के बारे में यह पुख्ता जानकारी मिली थी कि वह और उसके दो बेटे पेपर लीक मामले में संलिप्त हैं, जिसके बाद एसआईटी उन पर लगातार नजर रखे हुए थी। सूचना कंफर्म होने पर एसआईटी ने समीम के ठिकानों पर एक साथ छापेमारी की। छापेमारी के दौरान समीम के ठिकानों से कई अभ्यर्थियों के द्वारा दिए गए ब्लैंक चेक, दर्जनों एडमिट कार्ड के साथ साथ कई मोबाइल फोन भी बरामद किए गए हैं। इधर रांची के सीनियर एसपी चंदन कुमार सिन्हा ने बताया है कि पेपर लीक मामले में कार्रवाई लगातार जारी है। मामले में झारखंड विधानसभा के अफसर की भूमिका सामने आई है। उसके खिलाफ कई सबूत भी पुलिस को शामिल हुए हैं। फिलहाल पूरे नेटवर्क को ध्वस्त करने के लिए छापेमारी अभी भी जारी है। पकड़े गए आरोपियों से लगातार पूछताछ की जा रही है। झारखंड कैबिनेट की बैठक आज 12 फरवरी को एमएसएमई एक्ट व 23 फरवरी से बजट सत्र का आ सकता है प्रस्ताव। झारखंड कैबिनेट की बैठक आज 12 फरवरी को होने जा रही है। चंपई सोरेन सरकार की यह दूसरी कैबिनेट की बैठक होगी। मंत्रिमंडल विस्तार नहीं होने की वजह से इस बैठक में भी मुख्यमंत्री समेत मंत्री आलमगीर आलम व सत्यानंद भोक्ता ही भाग लेंगे। मंत्रिमंडल विस्तार 16 फरवरी को है। बताया जा रहा है कि कैबिनेट की बैठक में विधानसभा का बजट सत्र 23 फरवरी से आयोजित करने का प्रस्ताव आ सकता है। इसके साथ ही एमएसएमई एक्ट का प्रस्ताव आ सकता है। बता दें कि 2 फरवरी को नई सरकार बनते ही चंपई सोरेन ने पहली कैबिनेट की बैठक बुलाई थी। इसमें 3 प्रस्तावों पर मुहर लगी थी। राज्य सरकार पूर्व में एमएसएमई पॉलिसी लागू कर चुकी है। अब इसे कानून का रूप दिया जा रहा है। आज सोमवार को हो रही बैठक में एमएसएमई एक्ट का प्रस्ताव आ सकता है। इस प्रस्ताव के तहत उद्योग लगाने के लिए राज्य सरकार द्वारा बनाए गए कानून 3 वर्षों तक एमएसएमई पर लागू नहीं होगा। लाइसेंस के लिए वे सेल्फ सर्टिफिकेशन करेंगे, उसे ही सरकार मान लेगी। इसके अलावा भी कई अन्य प्रस्तावों पर मुहर लग सकती है।
नमिता देवी हत्याकांड में चार गिरफ्तार, आरोपियों ने सामने से मारी थी गोली। पलामू में हुए नमिता देवी हत्याकांड में पुलिस ने चार आरोपियों को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार आरोपियों में भास्कर पांडे, रितेश कुमार, महताब खान और बबलू कुमार शामिल हैं। पुलिस ने आरोपियों के पास से तीन हथियार भी बरामद किया गया है। आरोपियों के पास से एक देसी कट्टा, एक देसी पिस्टल, खोखा और बाइक जब्त किया गया है। मालूम हो कि सात फरवरी को मेदिनीनगर शहर के सदीक चौक के समीप होटल मुकेश भोजनालय में नमिता देवी की गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। जो है पलामू एसपी रेशमा रमेशन ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर पूरे मामले की जानकारी दी। बता दें कि नमिता देवी हत्याकांड में छह लोगों के खिलाफ नामजद प्राथमिकी दर्ज की गई है। मामले में मृतक के पुत्र विक्की पासवान ने प्राथमिकी दर्ज कराई है, जिसमें शहर थाना क्षेत्र के रितेश कुमार चंद्रवंशी उर्फ मामा मोंटी पांडे, महताब खान, शदाम कुरैशी, वसीम खान व सूरज चंद्रवंशी उर्फ जो है सूरज वर्मा को आरोपी बनाया गया है। आवेदन के अनुसार पहले के हुए किसी विवाद में नमिता देवी की गोली मारकर हत्या की गई है। झारखंड में फिर बदला मौसम का मिजाज, आज से झमाझम बारिश के साथ वज्रपात की चेतावनी, लोगों को सावधान रहने की अपील। झारखंड में मौसम का मिजाज एक बार फिर यू टर्न लेने की ओर अग्रसर है। मौसम विभाग की माने तो पश्चिमी विक्षोभ के प्रभाव से आ रहे बदलाव के मद्देनजर मौसम विभाग ने येलो अलर्ट जारी कर दिया है। आज 12 से 14 फरवरी तक कहीं कहीं गर्जन और वज्रपात की संभावना है। आज 12 फरवरी को सबसे अधिक असर पलामू प्रमंडल में पड़ सकता है। वहीं 13 और 14 फरवरी को पूरे राज्य में धीरे धीरे इसका असर दिख सकता है। वहीं 14 के बाद भी हल्की बारिश हो सकती है। इसके अलावा आज 12 से 14 फरवरी तक राज्य में बारिश के साथ साथ वज्रपात की चेतावनी भी दी गई है। इसमें आज 12 फरवरी को राज्य के पश्चिमी हिस्से में बारिश और वज्रपात की जानकारी दी गई है, जिसमें पलामू, गढ़वा, चतरा, लातेहार, लोहरदगा जिला शामिल हैं। वहीं कल 13 और 14 फरवरी को राज्य के उत्तर पश्चिमी, दक्षिणी और मध्य हिस्से में बारिश की जानकारी दी गई है। इसमें कोडरमा, खूंटी, रांची, रामगढ़, हजारीबाग, गुमला, पश्चिमी सिंहभूम, पूर्वी सिंहभूम, सरायकेला खरसावां, सिमडेगा जिला शामिल हैं। हालांकि केंद्र की ओर से 15 और 16 फरवरी को भी राज्य के कुछ हिस्सों में बारिश की संभावना व्यक्त की गई है। यानी कि कुल मिलाकर कहा जाए तो आज से जो है 14 फरवरी तक बारिश की संभावना मौसम विभाग की ओर से जारी की गई है। कई क्षेत्रों में वज्रपात की चेतावनी भी जारी की गई है। तो मौसम में बदलाव हुआ है, इसलिए मौसम विभाग की ओर से सावधान और सतर्क रहने की सलाह दी गई है। खबरों में आगे बढ़ने से पहले अगर आप अभी तक news jharkhand चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर। ED ऑफिस से देर रात बाहर निकले कांग्रेस सांसद धीरज साहू, दूसरे दिन लगभग साढ़े पांच घंटे हुई पूछताछ। पूर्व CM hemant soren से मिली कल्पना, जमीन घोटाला सहित अन्य मामलों को लेकर प्रवर्तन निदेशालय ने जांच तेज कर दी है। जांच एजेंसी ने रविवार को भी कांग्रेस के राज्यसभा सांसद धीरज साहू से पूछताछ की। राज्यसभा सांसद को 11 बजे ED ऑफिस पहुंचना था, लेकिन वे साढ़े तीन बजे पहुंचे। धीरज साहू से दूसरे दिन लगभग साढ़े घंटे पूछताछ हुई। ED कार्यालय से बाहर निकलने के बाद उन्होंने कहा, बस लिखा पढ़ी हुई है, इससे आगे हमसे मत पूछिए। इधर पूर्व CM hemant soren की पत्नी कल्पना सोरेन उनसे मिलने ED ऑफिस पहुंची। दोनों के बीच आधे घंटे बातचीत हुई, इसके बाद वो निकल गई। इससे पहले ED ने शनिवार को एक साथ पांच लोगों से पूछताछ की, जिसमें हेमंत सोरेन के दिल्ली आवास से जब्त बीएमडब्ल्यू कार मामले में राज्यसभा सांसद धीरज साहू से पूछताछ की। वहीं व्हाट्सएप चैट मामले में विनोद सिंह से जवाब तलब किया। ED के अधिकारियों ने साहिबगंज के डीसी रामनिवास यादव से भी पूछताछ की। इसके अतिरिक्त अभिषेक प्रसाद पिंटू और राजस्व उपनिरीक्षक भानु प्रताप प्रसाद से भी पूछताछ की गई। जेएसएससी पेपर लीक मामले में सीबीआई जांच की मांग को लेकर आजसू चलाएगा हस्ताक्षर अभियान। जेएसएससी सीजीएल परीक्षा पेपर लीक के बाद झारखंड में छात्र संगठन हो या राजनीतिक पार्टियां, सभी सड़कों पर विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। बीजेपी पेपर लीक की सीबीआई जांच की मांग कर रही है, वहीं अखिल झारखंड छात्र संघ भी पेपर लीक मामले की सीबीआई जांच की मांग कर रहा है। इसे लेकर छात्र संघ हस्ताक्षर अभियान चलाने की तैयारी में है। 12 फरवरी को राज्य के सभी विश्वविद्यालय एवं कॉलेज में हस्ताक्षर अभियान चलाया जाएगा। इस अभियान का मकसद छात्रों और अभ्यर्थियों को सीबीआई जांच पर जोर देने के लिए एक मंच पर लाना है। हस्ताक्षर अभियान आजसू सुप्रीमो सुदेश महतो के निर्देश पर चलाया जा रहा है। अखिल झारखंड छात्र संघ ने इस मामले में सीबीआई जांच की मांग को लेकर आंदोलन की रूपरेखा तय की है। हस्ताक्षर अभियान चलाने के लिए विश्वविद्यालय और कॉलेज के प्रभारी नियुक्त किए हैं। हस्ताक्षर अभियान के बाद दूसरे दिन यानी कि 13 फरवरी को मसाल जुलूस निकाला जाएगा, जबकि 15 फरवरी को सभी जिलों के उपायुक्तों को मांग पत्र सौंपा जाएगा। वहीं 17 फरवरी को राजभवन के सामने प्रदर्शन किया जाएगा। राजभवन उद्यान का आनंद लेने पहुंचे 1 लाख से अधिक लोग। रविवार के दिन उम्मीद के मुताबिक बड़ी संख्या में लोग राजभवन के उद्यान का आनंद लेने पहुंचे। राजभवन से मिली जानकारी के मुताबिक 1,04,722 लोगों ने उद्यान का भ्रमण एवं परिदर्शन किया। विदित हो कि राज्यपाल के निर्देश पर राजभवन उद्यान आम नागरिकों के भ्रमण व परिदर्शन के लिए 6 फरवरी से 12 फरवरी तक खोला गया है। उद्यान भ्रमण का समय सुबह 10 बजे से दोपहर 3 बजे तक है। उद्यान में प्रवेश राजभवन के गेट नंबर 2 से सुरक्षा जांचोपरांत 1 बजे तक दिया जाता है। 6 फरवरी को पहले दिन ही 41,924 लोगों ने इस उद्यान का भ्रमण किया था। इसके बाद से निरंतर यह आंकड़ा बढ़ता ही जा रहा है। पाकुड़ में दर्दनाक सड़क हादसा, दो लोग को रौंदते हुए गुजर गया तेज रफ्तार ट्रेलर। पाकुड़ में दर्दनाक सड़क हादसा हुआ है। एक तेज रफ्तार ट्रेलर दो लोग को रौंदते हुए गुजर गया। दोनों व्यक्तियों की मौके पर ही मौत हो गई। घटना के बाद आक्रोशित लोगों ने सड़क जाम कर दी। पुलिस मौके पर पहुंचकर मामले की जांच पड़ताल में जुट गई। ये सड़क हादसा जिले के हिरनपुर थाना क्षेत्र में हुआ है। मिली खबर के मुताबिक ट्रेलर में गिट्टी लदा हुआ था और वो तेज रफ्तार के साथ बिंदाडी गांव के पास गुजर रहा था। इसी दौरान चालक का ट्रेलर पर से नियंत्रण समाप्त हो गया और वाहन ने दो लोग को रौंद दिया। दोनों को आनन फानन में अस्पताल में पहुंचाया गया, लेकिन चिकित्सकों ने दोनों को मृत घोषित कर दिया। पाकुड़ पुलिस से मिली जानकारी के अनुसार इस सड़क हादसे में देबू सोरेन और रामेश्वर मरांडी की मौत हुई है। हादसे के वक्त दोनों सड़क की दूसरी तरफ जा रहे थे। इसी समय तेज रफ्तार ट्रेलर ने दोनों को जद में ले लिया। बताया जा रहा है कि दोनों की मौके पर ही मौत हो गई। दोनों को रौंदने के बाद ट्रेलर सड़क किनारे बनी नाली में जाकर अटक गया। घटना से गुस्साए लोगों ने सड़क जाम कर दिया। पुलिस व आला अधिकारियों ने घटनास्थल पर काफी मशक्कत के बाद जाम को खत्म किया। हथियार के साथ तीन अपराधी गिरफ्तार। पालकोट के बांदोडी जंगल से पुलिस ने दबोचा। बड़ी घटना को अंजाम देने की थी तैयारी, जेल भेजे गए। गुमला के पालकोट थाना क्षेत्र के उत्तरी पंचायत स्थित बांदोडी जंगल से पुलिस ने तीन लोगों को हथियार के साथ गिरफ्तार किया है। सभी को गुमला जेल भेज दिया। पुलिस ने जिन अपराधियों को गिरफ्तार किया है उनमें वीरेंद्र खड़िया तेईस वर्षीय, संदीप कुजूर चालीस वर्षीय, बुधेश्वर नागेसिया तेईस वर्षीय शामिल हैं। सभी गुमला जिले के ही रहने वाले हैं। पुलिस ने उक्त तीनों अभियुक्तों के पास से दो देसी कट्टा, बारह बोर का तीन जिंदा गोली, एक जिंदा गोली, हरा एवं काला रंग का ऑटो बरामद किया है। बसिया एसडीपीओ नाजिर अख्तर ने बताया है कि 10 फरवरी की शाम करीब साढ़े सात बजे पुलिस अधीक्षक हरविंदर सिंह को गुप्त सूचना प्राप्त हुआ कि पालकोट थाना क्षेत्र के अंतर्गत बंदोडी के जंगल पर तीन व्यक्ति को हथियार से लैस होकर किसी बड़ी घटना को अंजाम देने के लिए योजना बनाते हुए देखा गया है, जिसके बाद पुलिस अधीक्षक के निर्देश पर एसआईटी बनाई गई, जिसके बाद कार्रवाई की गई। इस बजट में दिखेगी चुनावी झलक, इन मुद्दों पर चंपई सरकार ले सकती है बड़ा फैसला। विधानसभा में शीघ्र ही बजट सत्र की शुरुआत होगी। तैयारियां तो पहले से ही हो रही है। इस बार बजट में चुनावी वर्ष का प्रतिबिंब भी दिखेगा और कई बड़ी घोषणाओं को जगह देने की कोशिश की जाएगी। वित्त विभाग तैयारियों में जुटा हुआ है। अभी तक की तैयारियों के अनुसार विभाग के पास सभी अन्य विभागों से मांगों से संबंधित ब्यौरे पहुंच चुके हैं। सत्र 23 फरवरी से शुरू होकर 9 मार्च तक चलने का अनुमान लगाया जा रहा है। अधिक संभावना है कि 27 और 28 फरवरी को बजट पेश किया जाएगा। अभी तक की तैयारियों के अनुसार बजट लोक लुभावन होगा। इसी के आधार पर सरकार विधानसभा चुनाव में उतरेगी। बड़े पैमाने पर ग्रामीण और शहरी इलाकों में सड़कों के लिए योजनाओं को स्वीकृति दी जाएगी। पथ निर्माण विभाग और ग्रामीण कार्य विभाग के बजट में इजाफा तो होगा, साथ ही कृषि भी सरकार के फोकस में होगी। वहीं कृषि विभाग की कई योजनाओं के लिए सरकार खजाने का मुंह खोलने जा रही है। स्वास्थ्य और शिक्षा के क्षेत्र में भी सरकार का बजट पिछले वर्षों की तुलना में बढ़ना तय है। सुदेश महतो ने इस मंत्री को लिया निशाने पर, कहा सिर्फ चौवन नौकरियां दे पाए। चतरा के विधायक और सरकार में मंत्री सत्यानंद भोक्ता पर निशाना साधते हुए आजसू सुप्रीमो सुदेश महतो ने रविवार को चतरा में कहा कि वे सिर्फ चौवन नौकरियां दे पाए। कहा चतरा की जनता ने उन्हें जनप्रतिनिधि बनाकर सदन में भेजा। इनके श्रम एवं नियोजन मंत्री होते हुए भी मात्र चौवन लोगों को नौकरी ही मिल पाई, वह भी होमगार्ड और कंप्यूटर ऑपरेटर की। युवाओं को नियोजन से जोड़ने के लिए नियोजन नीति बनाने में भी मंत्री विफल रहे। सुदेश ने कहा कि सरकार रोजगार मेले का आयोजन कर प्राइवेट कंपनियों में युवाओं को काम के नाम पर ऑफर लेटर थमा देती है। दूसरे राज्यों में जाकर 10 से बारह हजार के काम से किसी का घर बार नहीं चलता। कहा जो लोग बाहर गए उनमें से अधिकतर काम छोड़कर वापस आ गए। राज्य के युवा इसका जवाब इन्हें देंगे। आजसू पार्टी के केंद्रीय अध्यक्ष सुदेश कुमार महतो ने कहा है कि झारखंड में चल रही सरकार ने राज्य की छवि बिगाड़ कर रख दी है। जिस तरह के हालात बने हैं उनमें राज्य को संवारना और साख बचाना जरूरी है। साथ ही जवाबदेह राजनीति को स्थापित करना होगा। बता दें कि रविवार को चतरा के प्रतापपुर में आयोजित पंचायत एवं जो है ग्राम प्रतिनिधियों के सम्मेलन में बोल रहे थे। लेबी के नाम पर कारोबारियों से वसूली करने वाले तीन अपराधी गिरफ्तार। गिरिडीह के पालकोट थाना क्षेत्र में पुलिस ने तीन अपराधियों को गिरफ्तार किया है। अपराधियों की गिरफ्तारी बांदोडी जंगल के पास से हुई है। पुलिस से मिली जानकारी के अनुसार ये अपराधी लंबे समय से इलाके में सक्रिय थे और कारोबारियों से खुद को माओवादी बताकर लेबी की वसूली किया करते थे। गिरफ्तार अपराधियों के पास से दो देसी कट्टा और कुछ जिंदा कारतूस बरामद किए गए हैं। पुलिस ने बताया है कि जो है बांदोडी जंगल के पास ये सभी अपराधी शहर के एक बड़े और नामचीन कारोबारी से लेबी वसूलने की योजना बना रहे थे। पुलिस इनसे कड़ी पूछताछ कर रही है। मिली जानकारी के अनुसार इनसे मिली जानकारी के आधार पर कुछ और अपराधियों की गिरफ्तारी हो सकती है जो इसी पैटर्न पर अपराध को अंजाम देते हैं। धनबाद में अपराधियों का तांडव, घर से लूटे 10 लाख रुपए, घर वालों को कब्जे में लिया, हाथ पैर बांधकर डेढ़ घंटे मचाई लूट, लाखों के गहने ले गए। धनबाद में अपराधियों ने शनिवार देर शाम बांग्ला भाषा उन्नयन समिति के संस्थापक बेगू ठाकुर के घर लूटपाट की। लूटपाट के दौरान बदमाशों ने घर के सदस्यों के हाथ पैर बांध दिए और उनके साथ मारपीट भी की, फिर लाखों के गहने और कैश लेकर फरार हो गए। घटना बलियापुर थाना के जो है सिंदूरपुर इलाके की है। घर वालों के मुताबिक अपराधी छह की संख्या में थे। सभी ने नकाब पहन रखा था और उनके हाथों में हथियार थे। बताया जा रहा है कि अपराधियों ने डेढ़ घंटे तक घर में तांडव किया और घर से करीब 10 लाख रुपए लूटकर भाग गए। पुलिस शनिवार रात से ही मामले की जांच कर रही है। अभी मामले में किसी की गिरफ्तारी नहीं हुई है। रांची में सुबह आठ बजे से रात आठ बजे तक माल वाहकों की नो एंट्री। राज्यस्तरीय सम्मेलन में मोरहाबादी में जमा होंगी महिला समूह की हजारों दीदी। राजधानी रांची में सोमवार यानी कि आज ट्रैफिक बदला रहेगा। राज्यस्तरीय सम्मेलन को लेकर मोरहाबादी में महिला समूह की हजारों दीदी कार्यक्रम में भाग लेंगी। ग्रामीण विकास विभाग अंतर्गत Jharkhand state livelihood promotion society द्वारा गठित स्वयं सहायता समूह की महिलाओं के एक्सपोजर व क्षमता संवर्धन तथा समूह की गतिविधियों के प्रचार प्रसार के उद्देश्य से स्वयं सहायता समूह की महिलाओं का एक्सपोजर व क्षमता संवर्धन शिविर सह महिला सम्मेलन का आयोजन किया जा रहा है। यह आयोजन राज्य स्तर एवं सभी जो प्रमंडल स्तर पर किया जाना है। आज सोमवार को साढ़े बारह बजे मोरहाबादी मैदान में निर्धारित जो है किया गया है। कार्यक्रम में राज्य के 24 जिलों से महिला समूह की करीब तीस हजार दीदियां मोरहाबादी मैदान में आयोजित कार्यक्रम में भाग लेंगी। इस दौरान रांची के शहरी क्षेत्र में यातायात व्यवस्था में बदलाव किया गया है। हनुमान मंदिर का ताला तोड़कर दान पेटी उड़ा ले गए चोर। पश्चिमी सिंहभूम जिले के चक्रधरपुर थाना अंतर्गत रांची चाईबासा मुख्य मार्ग के कुसुम कुंज मोड़ समीप स्थित हनुमान मंदिर पर अज्ञात चोरों ने धावा बोल दिया और मंदिर की दान पेटी उड़ा ले गए। यह घटना रविवार की सुबह जब स्थानीय लोग पूजा करने के लिए मंदिर पहुंचे तो देखा कि मंदिर का दरवाजा टूटा हुआ है और दान पेटी गायब है। इसके बाद स्थानीय लोगों ने इसकी सूचना चक्रधरपुर थाना को दी। इसके बाद पुलिस घटनास्थल पर पहुंच मामले की जांच पड़ताल में जुट गई। बताते चले कि पूर्व में भी इस मंदिर में चोरों ने चोरी की घटना को अंजाम दे चुके हैं। पत्रकार अजय सिंह की हत्या हुई या एक्सीडेंट, प्रतुल्ल सहदेव ने लातेहार डीसी से जांच के लिए कहा। प्रदेश बीजेपी प्रवक्ता प्रतुल्ल सहदेव ने पत्रकार अजय सिंह की सड़क दुर्घटना में मृत्यु पर आशंका जताई है। इसे लेकर प्रतुल्ल ने सोशल मीडिया एक्स पर लिखा है कि पत्रकार अजय सिंह की मृत्यु की सघन जांच होनी चाहिए। उन्होंने एक्स पर लातेहार डीसी और पुलिस को टैग करते हुए कहा है कि वरिष्ठ पत्रकार अजय सिंह की रहस्यमय मौत की घटना का उद्भेदन हो। उन्होंने लातेहार एसपी से आग्रह किया है कि राष्ट्रीय नवीन मेल के ब्यूरो चीफ अजय सिंह की मौत की घटना का उद्भेदन करे। यह हत्या थी या एक्सीडेंट, यह बात साफ होने से संशय के बादल हट जाएंगे। लातेहार के पुलिस अधीक्षक से आग्रह है कि वह जल्द से जल्द मामले। महगामा विधायक दीपिका पांडे ने एनएच निर्माण में हो रही अनियमितता को उजागर किया, गडकरी से की यह मांग। महगामा विधायक दीपिका पांडे सिंह ने विरामचक में बन रहे नेशनल हाईवे एनएच सड़क के निर्माण में अनियमितताओं को उजागर किया है। उन्होंने केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी से इसमें हस्तक्षेप कर जांच की मांग की है। इस बाबत विधायक सिंह ने कहा है कि विरामचक के पास सड़क एनएच कार्य में लगातार अनियमितता बरती जा रही है। कहा है कि मामला उनके संज्ञान में आने के बाद उन्होंने खुद सड़क निर्माण कार्य का अवलोकन भी किया। विधायक के अनुसार इस लापरवाही पर विभागीय अधिकारी भी अंकुश लगाने में विफल रहे हैं। इस बाबत उन्होंने राष्ट्रीय राजमार्ग सड़क निर्माण विभाग और केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी से जांच की मांग की है। महागामा विधायक दीपिका पांडे सिंह ने आगे कहा है कि सड़क निर्माण में गड़बड़ी की शिकायत उनको कई दिनों से मिल रही थी, लेकिन आज उन्होंने खुद मौके पर जाकर जो निर्माण की जांच और इसमें गड़बड़ी पाई। कहा है कि इस सड़क के निर्माण से क्षेत्र के हजारों ग्रामीणों की आशाएं जुड़ी हुई है, इसमें किसी तरह की अनदेखी को बर्दाश्त नहीं किया जा सकता है। विधायक इरफान अंसारी ने कहा, भानु प्रताप शाही ने हड़पी आदिवासी जमीन, कल्पना सोरेन को बताया दुमका से भावी उम्मीदवार। कांग्रेस विधायक इरफान अंसारी ने बीजेपी विधायक भानु प्रताप शाही पर आदिवासियों की जमीन छीनने का आरोप लगाया है। उन्होंने हेमंत सोरेन को निर्दोष बताया है। साथ ही कहा है कि आने वाले लोकसभा चुनाव में दुमका से कल्पना सोरेन उम्मीदवार होंगी और वो जीत भी हासिल करेंगी। जामताड़ा विधायक इरफान अंसारी ने भाजपा के भवनाथपुर विधायक भानु प्रताप शाही पर सैकड़ों एकड़ आदिवासी जमीन छीनने का आरोप लगाया है। विधायक ने कहा है कि पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कोई अपराध नहीं किया है, उन्हें गलत ढंग से फंसाया गया है, जबकि भाजपा के विधायक भानु प्रताप शाही सैकड़ों एकड़ आदिवासी जमीन पर फार्म हाउस बनाकर रह रहे हैं, जिसे बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। झारखंड में मामूली विवाद पर जमकर हुई बमबाजी, इलाके में दहशत, दस के खिलाफ केस दर्ज। झारखंड के पाकुड़ में मुफस्सिल थाना क्षेत्र के जामतल्ला गांव में शनिवार को मामूली विवाद में दो पक्षों के बीच जमकर बमबाजी हुई। इस घटना में एक पक्ष के दो युवक घायल भी हुए हैं। घायल की पहचान तारिकुल शेख 22 वर्षीय व रोयल शेख 17 वर्षीय के रूप में की गई है। जानकारी के अनुसार जो है अनजमुल शेख व नजीमुद्दीन शेख के बीच लंबे समय से विवाद चल रहा था। शनिवार को भी विवाद होने लगा। इसी दौरान दोनों पक्षों के लोग जमा हो गए और एक दूसरे पर बम से हमला करना शुरू कर दिया। दोनों पक्षों की ओर से करीब 15 से 20 बम फेंके गए। बमबाजी की सूचना पर मुफस्सिल थाना प्रभारी अमर कुमार मिंज दलबल के साथ घटनास्थल पर पहुंचे। पुलिस को देखते ही बमबाजी करने वाले दोनों पक्ष के लोग फरार हो गए। थाना प्रभारी से जानकारी मिलने पर एसडीपीओ प्रदीप उरांव व नगर थाना प्रभारी अजय आर्यन ने भी घटनास्थल पर पहुंचकर मामले की जानकारी ली। दोनों घायल युवकों को इलाज के लिए सदर अस्पताल जो है सोना जोड़ी भिजवाया। पुलिस ने मौके से दो जिंदा बम भी बरामद किया है। अचानक बम के धमाकों की आवाज से लोगों में अफरा तफरी मच गई। सुबह लोग अपने अपने कामों में व्यस्त थे। इसी दौरान धमाका शुरू हो गया। जब तक लोग कुछ समझ पाते पंद्रह से बीस सुतली बम फोड़ दिया गया। आसपास के लोग बमबाजी देख अपने अपने घरों में दुबक गए। सरना धर्मकोड राहुल गांधी के आश्वासन से आदिवासियों का कांग्रेस के प्रति बढ़ा विश्वास। बंधु तिर्की। भारत जोड़ो न्याय यात्रा के दौरान राहुल गांधी 5 फरवरी को रांची पहुंचे थे। इस दौरान उन्होंने आदिवासियों के हक अधिकार को लेकर कई बातें कही थी। राहुल गांधी ने कहा था कि अगर देश में कांग्रेस की सरकार बनती है तो सरना धर्म कोड लागू किया जाएगा। इस बयान पर प्रदेश कांग्रेस के कार्यकारी अध्यक्ष बंधु तिर्की ने कहा है कि जमीनी स्तर पर लोगों की भावना और प्रभाव पूरी तरह कांग्रेस के पक्ष में है। झारखंड वासियों की जन आकांक्षाओं की कसौटी पर खरा उतरने के लिए कांग्रेस और इसके नेता पूरी तरह से तैयार हैं। बंधु ने कहा कि राहुल गांधी के बयान के बाद आदिवासियों एवं मूलवासियों में कांग्रेस के प्रति विश्वास बढ़ा है। पंडित दीनदयाल उपाध्याय के सपनों को साकार कर रही नरेंद्र मोदी सरकार। बाबूलाल मरांडी। पंडित दीनदयाल उपाध्याय की पुण्यतिथि पर बाबूलाल ने उन्हें याद किया। इस मौके पर बाबूलाल ने कहा कि दीनदयाल एक असाधारण प्रतिभा के धनी महामानव थे। भाजपा द्वारा रविवार को पूरे प्रदेश में पंडित दीनदयाल उपाध्याय की पुण्यतिथि को समर्पण दिवस के रूप में राज्य भर में बूथ स्तर पर मनाया गया। प्रदेश, जिला पंडाल, बूथ के पार्टी पदाधिकारियों, जनप्रतिनिधियों ने अपने अपने क्षेत्र में दीनदयाल उपाध्याय के चित्र एवं जो है प्रतिमा पर माल्यार्पण, श्रद्धा सुमन अर्पित करते हुए उनके व्यक्तित्व एवं जो है कृतित्व को याद किया। गांव चलो अभियान के तहत जो है प्रवास के क्रम में बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष एवं जो है पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल ने जो है रविवार को गिरिडीह जिला अंतर्गत राजधनवार में आयोजित कार्यक्रम में उन्होंने दीनदयाल जी के चित्र पर माल्यार्पण किया और उन्हें श्रद्धा सुमन अर्पित किया। सरयू राय ने सरकार से की श्वेत पत्र जारी करने की मांग, बजट सत्र की अवधि को 20 कार्य दिवस करने का भी किया आग्रह। जमशेदपुर पूर्वी के विधायक सरयू राय ने सरकार से आग्रह किया है कि विधानसभा का बजट सत्र 2024-25 की अवधि बढ़ाकर होली के पहले तक यानी 22 मार्च तक किया जाए। उल्लेखनीय है कि वित्त वर्ष 2024-25 का बजट सत्र वर्तमान जो है पंचम विधानसभा का अंतिम बजट सत्र होगा। सरयू के मुताबिक अंतिम बजट सत्र में विधानसभा सदस्यों के समक्ष वाद विवाद के दौरान गत सभी वर्षों का लेखा जोखा सामने आना चाहिए, इसलिए आवश्यक है कि यह बजट सत्र कम से कम 18 से 20 दिन का हो। सरयू राय के अनुसार उन्हें सूचना मिली है कि सरकार ने विधानसभा का बजट सत्र 2024-25 आहूत करने के लिए राज्यपाल के समक्ष जो प्रस्ताव भेजा है उसमें केवल आठ दिन का बजट सत्र होगा। आठ दिन में से एक दिन शोक प्रस्ताव के रूप में, एक दिन सदन के समक्ष बजट रखने के दिन में तथा कम से कम एक दिन 24 और 25 का बजट जो है उपस्थापन एवं जो है तृतीय अनुपूरक 2023-24 का बजट पर वाद विवाद में लग जाएगा। यानी बजट पर जो है वाद विवाद के लिए मात्र पाँच दिन ही बच जाएंगे। इसमें से एक दिन की जो है कार्यवाही का बड़ा हिस्सा सदस्यों के निजी संकल्पों पर बहस में चला जाएगा। इस हिसाब से सरकार का और पंचम विधानसभा का अंतिम बजट सत्र में राज्य के वित्तीय स्थिति के विभिन्न पहलुओं पर चर्चा करने के लिए काफी कम समय बचता है। वीर शहीद तिलका मांझी की जयंती पर महिलाओं ने रखा उपवास, पूजा अर्चना कर लोगों ने ऐसे किया याद। वीर शहीद तिलका मांझी की स्मृति में उनकी जयंती के अवसर पर झारखंड के जमशेदपुर के तिलकागढ़ गांव में भव्य समारोह का आयोजन किया गया और बाबा तिलका मांझी के अमूल्य योगदान को याद किया गया। गांव की महिलाओं ने उपवास रखकर उनकी पूजा अर्चना की। गोंड के पुजारी बाबा नाइकी बाबा ने नारियल और धूप दीप व जो है धूना दिखाकर पारंपरिक तरीके से उनकी पूजा की। गांव की महिलाएं पारंपरिक साड़ी पहनी हुई थी। पूजा अर्चना के बाद सभी ने बाबा तिलका मांझी के जयकारे लगाए। तिलकागढ़ गांव बाबा तिलका मांझी के नाम पर ही रखा गया है। इस वजह से यहां उनकी जयंती पर अलग ही माहौल रहता है। गांव में बाबा तिलका मांझी को भगवान की तरह ही पूजा जाता है। पुलिस सभा में बोले एसपी, आम जनता अपनी समस्या लेकर आते हैं तो उन्हें अनावश्यक परेशान न करें। पाकुड़ एसपी प्रभात कुमार रविवार को पुलिस केंद्र में आयोजित पुलिस सभा में कहा कि आम जनता अपनी समस्याएं लेकर थाना आते हैं तो उन्हें अनावश्यक परेशान न करें, बल्कि उनकी समस्या सुनकर जांच कर विधि सम्मत कार्रवाई करें। पुलिस सभा में पाकुड़, महेशपुर एसडीपीओ, जिले के थाना प्रभारी, शाखा प्रभारी, पुलिस एसोसिएशन, मेंस एसोसिएशन के पदाधिकारी और पुलिसकर्मी मौजूद थे। पुलिस सभा में एसपी ने सभी पुलिस पदाधिकारियों, पुलिस कर्मियों की समस्या भी सुन संबंधित पदाधिकारियों को आवश्यक कार्रवाई का निर्देश दिया। इस क्रम में सभी थाना प्रभारी जवानों को निर्देश दिया गया है कि जब आम जनता अपनी समस्या लेकर आते हैं तो उन्हें अनावश्यक परेशान नहीं करना है, बल्कि आवेदक की समस्या सुनकर जांच उपरांत विधि सम्मत अग्रतर कार्रवाई करना है। सामुदायिक पुलिसिंग कार्यक्रम के तहत जमशेदपुर भ्रमण पर आए उग्रवाद प्रभावित क्षेत्र के बच्चों से मिले एसएसपी। सामुदायिक पुलिस कार्यक्रम के तहत जमशेदपुर पुलिस गुड़ा बांदा थाना क्षेत्र स्थित सुदूरवर्ती उग्रवाद प्रभावित रहे ग्रामीण क्षेत्र के छात्रों को शहर का भ्रमण कराया गया। पहली बार जिला पुलिस मुख्यालय पहुंचे स्कूली बच्चों में उत्साह देखने लायक था। इस दौरान बच्चों को पुलिस की कार्यशैली के बारे में भी बताया गया। छात्रों को जुबली पार्क, चिड़ियाघर और अन्य जो है स्थलों का भ्रमण कराया गया। उग्रवाद प्रभावित क्षेत्र जो है कुड़ियान के उत्क्रमित मध्य विद्यालय के उनचास छात्र छात्राओं में कई ऐसे थे जो पहली बार जमशेदपुर आए थे। जिला पुलिस के सामुदायिक जो है पुलिस जो है कार्यक्रम के तहत पहुंचे छात्रों ने एसएसपी किशोर कौशल और ग्रामीण एसपी से भी मुलाकात की। एसएसपी जो है कॉन्फ्रेंस हॉल में बच्चों के बीच जो है सामग्री का वितरण भी किया। इस दौरान छात्रों को बेहतर करियर विकल्प के बारे में भी बताया गया।